दोस्तो नागलान्ड भारत का एक खुशुरत राज्यो है जो कि भारत की उत्वरपर्वसीमा परस्ती थे नागलान्ड को इसके उपनाम ल्यांड ओफेस्टिवाल के नाम से विजाना जाता है नागलान्ड राज्यो अपनी संस्कृति, विरासत, बेशबुशा, खान पान के साथ साथ प्राकृतिक खुशुरति के ले जाना जाता है यहां आप बहुत सारी ओईतियासिक और प्राकृतिक जगें देख सकते हैं नागलान्ड में तोहार और परमपराओं को बहुती धुमधाम से मना जाता है अगर आप भी नागलान्ड के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारी इस वीडियो को अम तक देखिए नमस्कार दोस्तो मेरा नमे संजय और आप देखने होमारी यूटूब चैनल ट्राभल कानिभाल नमबर एक पर आता है दिमापूर नागलान्ड के परियोटन आकरशन में आपका स्वागत करने के ले दिमापूर अधी कारिक्तोर पर राज्योगा प्रवेस बिंदु है एक सुन योजित सेरे जो इतियास प्रेमी और प्रकृति प्रेमियों को असंक्य अवसर देता है क्योंकि ए उन्हें एक अवस्मर्यन यात्रा पर ले जाएगा दिमापूर में कुछ बहतरिन जगें हैं जो अपने सांदर परिदुषय के लिए जानी जाते दिमापूर और उसके आसपास के ए परियोटन स्थन आगउन्तुकों के लिए आधर से क्योंकि वो सांत है और सेह है और ये नागालांड के सबसे पसंदी जा परियोडन स्थलों में से एक बना हुआ है आधुनिकता और प्राचिन आकरशन के उतम मिश्रण के साथ कोहिमां राज्यों के लिए एक मिल का पतर बन गया है कोहिमां में कोई सुन्दर दुर्षय है याब को दित्यों विशोव के समय में भी ले जाता है ये स्तान स्तानियों अंगामी जन जातिके जीबन के अंदर झोकने का अवसर देता है जो इस छेत्र में प्रमुग है कोहिमां इथियास और संस्कृतिका एक आधर्स मिश्रण है और जब आप नागालांड में हो तो ये लिश्चीत रूप से प्रकृति प्रेम्यों के लिए सोर्ग माना जाता है पुरी पाहड़ियों पर रोडो डेडरोंड प्लांड के साथ मोको कोचुम का प्राचिन बाता बरण आपको इस जगह से प्यार करने परमजबुर कर देगा इस छेत्र का सबसे लोगप्रियों परेटन स्तल टाउन पार से मसम्रूद है इसके आलाबा स्पेल बांडिंग हेल्स और सिलोई जिल यहां के सबसे आकर्शन है फेक जिले में खुबशरोत पाहड़िया कोपामो डोजू और जेनिबु इसकी सुंदरता को और अधिक निखार देते हैं आप यहां के प्रसित फेक जलप्रपात की सेर का प्लान भी बना सकते हैं पारिबारिक भ्रहमण के लिए एक आधर स्थान है शिलोई जिल के आलाबा आप यहां की जुट्टु जिल की सेर का भी आनद ले सकते हैं ए जिल चारो तरफ से प्राकुर्तिक खुबशरूति सेगीरी हुए नॉमबर पांच पर दुएन सांग ला प्रदर सिद करते हैं स्थान्यों हस्त शिल्फ और उत्पादों की खरीदारी के लिए त्यन सांग मुख्य बजार पर जा सकते हैं प्रकुर्ति प्रेमी भाकिम बन्यजिवा अभर्यान का भ्रहमण कर सकते हैं जो विवीद बन्यस्पतियों और जिवों का घर है नंबर छे पर मौन जो अपनी कौन्योंक जन जाती और दिल्चस इतिहस केले प्रसीदे हैं सांस्कृतिक और प्राकुर्तिक आकर्शन का एक मौनरों मिश्रन प्रदान करता हैं स्थान्यों लोगों के साथ बादचीत करके आप कौन्योंक जन जाती की सांस्कृतिक को लिखार सकते हैं सागनू गाउं एक सांस्कृतिक आकरशन का केंद्र है जिसमें प्रभाप सली पारमपरिक लकडी की नकासी और एक बड़ी अपचारी खोपडी है यहाँ पारमपरि गीतों नुर्तियों और दाबतों के साथ मनाय जाने वाले जीबत एयरलिंग मस्चब को देखने को मौका ना चुके नुमबर साथ पर जुडुको भाली जिसे नागालांड में अक्षर फुलो की घाटी कहा जाता है प्रकृति प्रेमियों और ट्रेकर्स के लिए एक सोर्ग है पाहडेयों के बीच बसे ये सुर्वम घाटी मनस्चन के मोसम में कोई प्रकर के फुलों से जिबंध हो जाती है ट्रेकर्स घाटी तक पहुंचने के लिए चुर्णति पुलों लेकिन भाइदे मोंद यात्रा शुरू कर सकते हैं जो लुभाबने दुर्शियों और सांति पुलों महल प्रदान करती हैं यहां आप तारों से भरे आकास के नीचे क्यांपिंग करके परिवेश की सांति को अनुभाब कर सकते हैं जो लोग प्रकुर्ति के साद उसके सुधतम रूप में जुड़ना चाहते हैं उनके लिए जुड़को घाटी नागलांड में एक अविश्मर्यों रोमाद प्रस्तुत करता है नागलांड का पहला ग्रीन विलेज कहा जाता है पहाड़यो के बिच स्तित ए आदर्श का नागा संस्कृति और पर्याबरण अनकुल प्राथमिकत्या को प्रदर्शित करता है आप यहां हरे बड़े सिडीदार खेतों में घुम सकते हैं और जीवन्त लकडी की नकासी से सजे अंगय मी नागा घरो को देख सकते हैं नंबर नौपर लेंगणरान का एकसर नागानी मोरा प्राकूरतिक सोंदर्ता और स्तानीवायो का अकरषण का मिश्रों पेस करता है यहां आप छेत्रों के चाइब औगानों का अन्नोस्ण कर सकते हैं यहां आप चाय भोगान की प्रोक्रिया के बारे में सिख सकते हैं और इत्मिनरान से टोलने का आनोद लेज शकते हैं यहां की जलबवी विश्राम के लिए अनकुल है जिसे ये विश्राम के लिए एक आधर स्तान बन गया है आप स्तानियों लोगों के साथ जुड कर उनकी जीवन सोली का अनुभव लेख सकते हैं और उनकी सांस्कृतिक पुराउं-पुराउं की खोज कर सकते हैं नामानी मोरा एक सांतिपुन बाताबरण और नागा जीवन को देखने का मुख अप्रदान करता है नामबर दोस पर नियागालाण में जातियों बीविदोता और सांस्कृतिक बिराजशों से समरूत छेत्रों ख्याम नियूंगन अनुभव की एक आकरशक शुरूंखला प्रदान करता है आप यहां स्तानियों गाउं का दोरा करके और उनके रिती रिवाज से जुड़ कर ख्याम नियूंगन जन जातिक परमपराओं में जुड़ सकते हैं इस छेत्रों के हरे भरे परिदुर्शियों प्रकृति प्रेम को ट्रेकिंग, लंबी, पेदल यात्रा और शुरूंखला प्रदान करते हैं